Hello friends, welcome to Manjula's recipe. आज मैं आपके लिए veg cutlet की एक रेसिपी लेकर आई हूँ जो बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक, टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। ये बनाने में बहुत आसान है और आपके घर के सभी मेंबर्स को बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं एक पैन लूँगी। पैन में एक चम्मच सरसों का तेल डाल लूँगी। सरसों के तेल में सब्जियाँ बड़ी टेस्टी लगती हैं। और एक चम्मच मैं इसमें राई दाना डालूँगी। जब राई दाना चटक जाएगा तो मैं प्याज डाल रही हूँ और प्याज कटलेट्स में बड़ा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा प्याज डाला है। अगर आपको ज़्यादा प्याज पसंद ना हो तो, तो आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा भून जाने पर मैं इसमें आधा कटोरी मटर डाल लूँगी, क्योंकि ये हम veg cutlets बना रहे हैं इसलिए मैंने इसमें काफ़ी सारी सब्जियां डाली हैं। तो ये मटर को थोड़ी देर भून लेंगे। अब मैं इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालूंगी, इससे भी इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसे अच्छी तरह से हल्की आंच में हम पूरा सब्जियों में मिक्स कर लेंगे। अब इसमें बारीक चॉप आधा कटोरी में गाजर डाल रही हूँ। अगर आप चॉप नहीं करेंगे चॉपर में तो आप इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं। और अब दो मैंने चुकंदर लिए हैं जिन्हें बारीक मैंने कद्दूकस कर लिया है। इन्हें भी अच्छी तरह से सारे मसाले में मिक्स कर लेंगे, प्याज के साथ भून लेंगे। और अब मैं इसमें थोड़े से मसाले डालूंगी। एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल डाल के स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल लेंगे और सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हमारी सब्जियां कच्ची हैं तो इसमें हम आधा कटोरी पानी डाल के इसे हल्की आंच में ढक्कन लगा करके पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट में देखिए हमारी सब्जियां सारी पक गई हैं, मटर भी पक गए हैं और चुकंदर, गाजर सभी सब्जियां अच्छी तरह से पक गई हैं। अब इस समय मैं इसमें दो आलू जो मैंने बॉईल करके लिए हैं उन्हें मैश कर लिया है, उसे हम मिक्स कर लेंगे। इसमें आलू डालने से सारी सब्जियां जो हैं वो आलू में अच्छी तरह मिक्स होकर के बाइंड हो जाती हैं। आलू को भी हम सारी सब्जियों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सारी सब्जियां अच्छी तरह मिक्स हो गई है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, पानी हम पूरा अच्छी तरह से सुखा लेंगे। ये देखिए बिल्कुल सूखी सब्जी बनकर तैयार हुई है। अब हम इस सारे मसाले को एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें एक चम्मच अमचूर पाउडर मिलाएंगे और खूब सारा धनिया डाला है मैंने, आप भी डाल लीजिए जितना भी धनिया आपके पास हो। और एक चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके इसमें मिला लेंगे। और अब बाइंडिंग के लिए इसमें मैं दो चम्मच पहले कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ। इससे क्या होगा कि जो सब्जी में पानी है वो सब ये कॉर्नफ्लावर अब्जॉर्ब कर लेगा और हमारा एक अच्छा सा डो बनकर तैयार हो जाएगा। तो दो चम्मच मैंने कॉर्नफ्लावर पहले डाला था, दो चम्मच मैं अब डालूँगी। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप इसमें बेसन भी डाल सकते हैं और बेसन भी ना हो तो आप ब्रेड ले लीजिए और दो ब्रेड को मिक्सी में पीस कर ब्रेड क्रम्स बना लीजिए, उन्हें मिला लीजिए। देखिए आटा तैयार है। अब मैं थोड़ा सा तेल का हाथ लगा के सारे आटे को एक साथ कर लूँगी और उसकी लोई निकाल के कटलेट्स तैयार करूँगी। तो कटलेट्स आप अपने जो भी शेप देना चाहें उस शेप में दे सकते हैं। मैं इन्हें गोल शेप ही दूँगी, आप हार्ट शेप या स्क्वायर कुछ भी बना सकते हैं। अब ये ब्रेड क्रम्स मैंने ब्रेड मिक्सी में पीस ली थी तो ब्रेड क्रम्स बना लिए थे, उसमें हम इसको कोट कर लेंगे। अगर आपके पास ब्रेड ना हो तो आप सूजी में भी इसे बना सकते हैं। तो ये सभी मैं कटलेट्स बना के तैयार कर लूँगी। अब इनको हम फ्राई करेंगे। तो इन्हें हम बहुत कम तेल में बनाने वाले हैं। तो एक पैन लेंगे, पैन में बस थोड़ा सा तेल डालेंगे और कटलेट्स को इसमें हल्की आंच में सेकने के लिए हम रख देंगे। और मैं उधर airfryer में भी इन कटलेट्स को बनाऊंगी। airfryer में तो बिल्कुल कम तेल लगता है। इसकी बास्केट ले लेंगे और उसमें खाली ब्रश से हम तेल लगा लेंगे और अपने जितने कटलेट्स इसमें आएंगे एक बार उतने कटलेट्स रख देंगे। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी बनेगी क्योंकि इसमें ऑयल बहुत ही कम होगा। बस ऊपर से भी हम ब्रश से इसमें ऑयल अच्छी तरह से थोड़ा-थोड़ा लगा देंगे। और अब हम इसको अपने airfryer में डालेंगे और इसको 200 डिग्री में मैं 10 मिनट के लिए airfryer ऑन कर दूंगी। ये 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाएंगी। और इधर जो हमने पैन में डाली हैं उन्हें हम पलट लेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आने लगा है, क्योंकि हमारी सब्जियां सारी पकी हुई हैं इसलिए हम सिर्फ इसको ऊपर से क्रिस्पी होने तक का भूनेंगे। देखिए हमारी ये तैयार हो गई है, कलर भी इतना बढ़िया आया है इसका। और ये इतने ही तेल में आसानी से बन जाती है। अगर आपके पास airfryer ना हो तो आप ऐसे पैन में इसको बना लीजिए। देखिए हमारी ये कटलेट्स बनकर तैयार हो गए हैं और इन्हें हम सर्व करेंगे किसी भी चटनी के संग, सॉस के संग, और बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। ये देखिए हमारी जो airfryer की कटलेट्स हैं वो भी बनकर तैयार हो गए दस मिनट में। और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं क्योंकि हमने इसमें ब्रेड ब्रेड क्रम्स लगाए हैं। आ, इसको हम अब सर्व करेंगे। अभी मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ, ये कितने अच्छे क्रिस्पी बने हैं।
देखिए, तो आज की हमारी ये veg cutlet की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हेल्दी है। ऑयल तो इसमें बहुत कम लगा हुआ है और वेजीज बहुत सारी हैं, बच्चों के लिए बहुत हेल्दी हैं। आप इन्हें उनके लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं, आप इन्हें ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं और आप इन्हें ऐसे ही चाय के साथ स्नैक्स के टाइम पे भी खा सकते हैं। तो ऐसी ही और हेल्दी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और रेसिपी एक बार ज़रूर बनाइए और कमेंट करके बताइए कैसी लगी। Thank you for watching.